गुद्ध नाज जो हम डिस्कुशन करेंगे वो होगा क्लास 8 साइंस NCRT बुक का चैप्टर नमबर 5 कोल एंड पेट्रोलियम का पार्ट 3 इससे पहले मैंने इस चैप्टर के दो पार्ट की वीडियोस बना चुके हैं प्रीवेस पार्ट में हमने पेट्रोलियम के बारे में डिस्कुशन किया था, कोक के बारे में कोल तार के बारे में and कोल गैस के बारे में डिस्कुशन किया था, आज जो हम डिस्कुशन करने वाले हैं, वो होगा रिफाइनिंग औप पेट्रोलियम, जो की आपके बुक के पेज नमबर 59 से स्टार्ट होगा आप देखेंगे, ठीक हैं मैं यहाँ आप सब्सक्राइब बोलते जा रहा हूँ समझाते जा रहा हूँ, आप अपनी बुक पर भी देखते चलें पेट्रोलियम इस अ डार्क ओईली लिक्विट इट हैस एन अनप्लीसेंट ओडर ओडर का मतलब होता है गंद ठीक है कि एक डार्क ब्लैक कलर का लिक्विट होता है जिसका जो अडर है वो अनप्लीसेंट होता है याने इसकी गंद जो होती वो अप्री होती है अन नाव इट इस अ मिक्शर ओफ वेलियस कॉंस्टिट्यून such as petroleum gas, petrol, diesel, lubricating oil and paraffin wax याने different type का मिक्शर होता है petroleum के अंदर हम देखें इसलिए इसको refine करने की जोरत होती है ठीक है refine का मतलब उसको सुद्ध करना ठीक तो यहाँ पर लिखा है देखें कि the process of separating the various constitute fraction of petroleum is known as refining कि इन ही different type के जो constitute है उनको अलग करना ठीक है उनको separate करना ही refining है and now it is carried out in a petroleum refinery इसको हम petroleum refineries कहते है now various constitute of petroleum and their uses are given in the table ठीक है आप यह table देखें यहाँ पर यह table 5.1 है चहाँ पर लिखा है कि various constitutes of petroleum and their uses की बहुत सारे जो constitute निकलते हैं petroleum के उनकी uses क्या-क्या होते हैं सबसे पहले लिखाए petroleum gas and liquid form जिसको हम LPG बोलते है तो कि fuel form, home and electricity आपके घर में जो gas use किया जाता है gas की जो टंकी होती है चाहे वो Indian की हो या HP की हो इसमें LPG भरा जाता है liquid petroleum gas भरा जाता है and now दूसरा है petrol petrol का use आपको मालों में किन-किन चीज़ों पर petrol का use किया जाता है थर्ड नंबर पर है kerosene kerosene भी आप जानते हैं कि इस्टोप, lamb, ठीक है for jet, aircraft में भी इनका use किया जाता है फिर diesel है, lubricant oil, paraffin wax and bitumen ठीक है तो आप ये table को अच्छे से देख लें और इसको read करें and now उसी की नीचे आप देखें कि फिर लिखा है उपर कि many useful substances are obtained from petroleum and natural gas these are termed as petrochemicals कि बहुत सारे substances जो है वो petroleum और natural gas से obtained किये जाते हैं जिनको हम petrochemicals कहते हैं and now these are used in the manufacture of detergent, fibers जिसमें आप देखें polyester, nylon, acrylic जिसके बारे में हमने previous chapter में पढ़ा हुआ है ठीक है ये सारे चीज़ें बनाई जाती है and now polythene and other main made plastic hydrogen gas obtained from natural gas ठीक है बहुत सारे polythene जो man made होते हैं वो भी इन से बनाई जाते हैं और basically यहाँ पर लेगा कि hydrogen gas hydrogen gas obtained from natural gas is used in the production of fertilizers urea due to its great commercial importance petroleum is also called black gold ठीक है कि hydrogen भी बनाई जाते हैं जिसका use urea बनाने में किया जाता और इसके बहुत सारे commercial utilization है ठीक है इसी लिए petroleum को black gold कहा जाता है याने काला सूना कहा जाता है now 5.3 natural gas जहाँ पर लिखा है natural gas के बारे में natural gas is a very important fossil fuel because it is easy to transport through pipe कि यह बहुत ही important सबसे पहले जी तो fossil fuel है ठीक है और fossil fuel important होने के साथ-साथ इसका जो transportation है वो easily किया जाता है through pipelines की pipelines के दोरह इसको easily transport किया जा सकता है next देखेंगे इसी पर लिखा है कि natural gas is stored under high pressure as compressed natural gas ठीक है कि इसको high pressure पर store किया जाता है ठीक है इसलिए इसको compressed natural gas कहते है CNG कहा जाता है now CNG is used for power generation it is now being used as a fuel for transport vehicle because it is less polluting it is a cleaner fuel ठीक है कि हम देखें कि इसका जो CNG का जो use है वो power generation यानि विद्धुत को उत्मन करने में light electricity generate करने में किया जाता है लेकिन आजकल इसका जो use है लिखा है कि it is now being used as fuel for transport vehicle because it is less polluting कि transport vehicle जो है जो गाडियां चलती है उनमें भी CNG का use किया जाता है क्योंकि ये less polluting होते है ठीक है pollution से मुक्त होते है pollution होता है लेकिन कम होता है and now it is a cleaner fuel इसलिए इसको cleaner fuel कहा जाता है यानि सौक शेहिंदन कहा जाता है जो कि pollution less होता है now the next लिखा इसी पर next paragraph देखेंगे page number 61 पर पहुँच चुके है the great advantage of CNG is that it can be used directly for burning in homes and factories where it can be supplied through pipe कि यहां पर लेखेंगे कि इसका main advantage क्या है कि इस से directly घरों पर पहुँचाया जा सकता है through the pipelines ठीक है इसलिए घर में घरें में इधन के रूप में जलाने के रूप में फिर factories में इनका use easily किया जा सकता है now such a network of pipelines exists in Barodra, Gujarat some parts of Delhi and other places ठीक है कि भारत देश के अंदर ही हम देखें तो कुछ जगों पर यह pipelines का जाल बिचा हुआ जैसे Barodra, Gujarat में New Delhi में फिर देखें कि हम Delhi के साथ कुछ और parts भी है fertilizers कि बहुत सारे chemical और fertilizers है उनके starting जो materials होते है ठीक है उनको बनाने में natural gas का use किया जाता है India has vast reserve of natural gas in our country natural gas has been found in त्रपुरा, राजिस्तान, महराष्ट and in the Krishna, गोदावरी, डेल्टा कि भारत में दी देखें तो natural gas का एक vast reserve है ठीक है इसके बाद नीचे देखेंगे आप जहां पर बूजो कुछ पूछ रहा है कुछ बता रहा है कुछ पूछने की कोजिस कर रहा है कि Can coal, petroleum and natural gas be prepared in the laboratory from dead organism बूजो जानना जाता है कि क्या dead organism से हम dead organism की help से हम laboratory में भी petroleum बना सकते है या natural gas बना सकते है Now, the answer given by पहेली No, their formation is very slow process and conditions for their formation cannot be created in the laboratory तो पहेली ने बता है कि नहीं ये possible नहीं है क्योंकि इनको बनने में millions of years लगते हैं बहुत slow process है और इसकी लिए जो climate condition चाहिए जो conditions चाहिए वो हम laboratory में generate नहीं कर सकते हैं लिए laboratory में petroleum and natural gas बनाना impossible है Now, the next 5.4 Some natural resources are limited ठीक है हम कुछ natural resources के बारे में बढ़ेंगे आप इस topic में कि कुछ जो limited है यसे यहाँ पर लिखा है paragraph में देखेंगे कि you have studied in the beginning of the chapter that some natural resources are exhaustible like fossil fuels and forest minerals ठीक है कि कुछ natural resources के बारे में हमने जब chapter के starting में ही पढ़ा था कि कुछ natural resources जो होते हैं वो exhaustible होते है exhaustible का मतलब कि एक बार हमने use कर लिया एक बार exhaust हो गए तो हम दुबारा उसको प्राप्त नहीं कर सकते जैसे कुछ examples है like fossil fuel, forest and minerals next paragraph में देखेंगे लिखा है कि you know that coal and petroleum और fossil fuel कि अब तक हम पढ़ते आएं कि coal और जो petroleum है वो fossil fuels के example है और fossil fuels के बारे में हमने क्या पढ़ा कि ये exhaustible resources है and now it requires that dead organism millions of years to get convert into these fuels कि जो dead organism होते हैं ठीक है dead organism को fossil fuels बनने में fuels बनने में millions of years लग जाते हैं high temperature चाहिए दबाब चाहिए जो कि वो नीचे दबने के कारण millions of years के बाद ऐसी climate conditions ऐसी conditions create होती है कि वो dead organism से petroleum या coal बनते हैं and now on the other hand the non-reserve of these will last only a few hundred years और जो हमारे पास non-reserve है non-reserve का मतलब आप समझ लें कि ऐसे coal reserve या petroleum की reserve जो हमको पता है ठीक है कि यहाँ से petroleum मिलेगा यहाँ से coal मिलेगा और कितना amount में मिलेगा तो उनको हम non-reserve बोलते हैं तो उनके बारे में एक data यहाँ पर mention किया गिया है कि ऐसे जाए दी non-reserve जो है वो जो available है यहाँ पर वो लगबग आने वाले कुछ तो सालों तक ही चलेंगे उसके बाद वो खत्म हो जाएंगे and now more ever burning of these fuel is a major cause of air pollution ठीक है और जिस तरीके से हम इनका use कर रहे है इनको burn कर रहे है इन fuels का ठीक है वो air pollution के लिए भी air pollution के reasons में आते हैं कि air pollution भी इनके कारण हो रहा है नेश देखेंगे लिखा है कि their use is also linked to global warming और इनके use से global warming भी हो रहा है global warming का मतलब globe का गर्म होना यहने temperature का rise करना ठीक है excess of carbon dioxide global warming बढ़ रहा है ठीक है तो इनके use से भी global warming हो रहा है and now it is therefore necessary that we use these fuel only when absolute necessary इसलिए कहा गया है कि हम इन fuels का use तभी करें जब हमको बहुत ज़्यादा जरूरत हो and now this will result in better environment smaller risk of global warming and their availability for a longer period of time ठीक है तो इनका use necessary चीज़ों पर करने के लिए क्यों कहा है कि जब हमको necessary हो तभी हम इन natural resources का use करें इससे क्या होगा कि हमारा environment जो बेटर बना रहेगा and smaller risk of global warming global warming भी धीरे धीरे कम होने लगेगी और यहाँ पर लिखा है their availability for a longer period of time और इनकी जो availability है वो लंबे समय तक चल सकती है and now in India the petroleum conservation research association PCRA PCRA का full farm होता है petroleum conservation research association जो कि इंडिया में है advise people how to save petrol diesel while driving their tips are कि उन्होंने यह tips दिये हैं कि जब आप drive करें तो petrol और diesel को safe कैसे करें कुछ list, कुछ advice है कुछ tips है जो यहाँ पर mention है आप देखें फस्ट लेखा है कि drive at a constant and moderate speed as far as possible कि जब तक possible हो आप medium speed में चलें ठीक है constant speed में चलें और moderate, medium speed में चलें ज़्यादा तेज चलाने की जरूत नहीं है दूसरा लेखा है कि switch off the engine at traffic lights or at a place where you have to wait कि जब आप traffic signal पर फसे हो तो आपने engine को switch off कर दें या कहीं पर आप किसी का wait कर रहे हो तो भी आप अपने engine को switch off कर दें और यह देख लें कि टायर का जो pressure है वो correct होना चाहिए ना ज़्यादा कम होना चाहिए ना ज़्यादा ज़्यादा होना चाहिए ना लास्ट लिखा कि ensure regular maintenance of the vehicle और आप हमेशा अपने vehicles को regular maintain करें ठीक है oil की checking फिर उसकी servishing आप daily maintain करेंगे तो वो कम diesel लेगा कम petrol लेगा तो यह कुछ tips थे जो की PCRA के द्वारा लोगों को दिये जाते हैं तो यहाँ पर आपका यह chapter होता है close यह chapter खत्म होगा next class में मैं इसके question answer के साथ आप से मिलूँगा आज के लिए बस इतना ही thank you so much